पुलिस ने बताया कि तीनों आरोपी जम्मू कश्मिर में यागता है की नकली रजिस्टेशन स्लिप बनाने और बेजने का काम कर रहे थे इन में से मुख्य अरोपी दिल्ली का रहने वाला है जो नकली परमिट बनाता था उसके दो सयोगी बस सेवा का इंतिजाम करने और श्रद्धालों के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट तयार करने का काम करते थ पुलिस ने शुकरवार को जम्मू सांभा और कठवा जिले में यात्रियों के पास से 400 से ज़्यादा नकली रजिस्टेशन परमिट बरामत किये थे इसके बाद पुलिस ने अग्यात लोगों के खिलाफ केस दर्च करके छानबिन शुरू की जम्मो के सीनियर सुप्रीडें पुलिस चंदल कोहली ने बताया कि हमारी जाच्ट में सामने आया कि दिली का एक शक्स इस रेकेट को चला रहा है चम्मो कश्मिर पुलिस की एक टीम ने दिली में रेट डाली और शाहदरा के वेस्ट रोतास नगर से हरेंदर वर्मान नाम के आरूपी को गिरफतर किया बा प्रिंट किये जाते थे एसेसपी ने अमना त्यात्रियों से अपिल की है कि वे सरकारी दफ्तोर में जाकर रजिस्ट्रेशन करा है और ऐसे अपराधियों का शिकार बनने से बचे इसी कसाद बने रही है राजनमा टीवी के साथ दाने बाद